प्लेन या helicopter crash क्यों हो जाते हैं, कैसे पता चलता है कि Plane crash होने वाली है, इन सारी चीज़ों की जानकारी लेने के लिए आप video को अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले हम आपको बताते हैं कि helicopter या Plane crash क्यों हो जाते हैं। इसका पहला कारण है कि विमान में आई तकनीकी खराबी के कारण, इंजन फेल हो जाने के कारण प्लेन या helicopter crash हो जाते हैं। कभी-कभार पायलट की कुछ गलतियों के कारण भी Plane crash कर जाते हैं, जैसे पायलट के द्वारा परिस्थितियों के विपरीत विमान उड़ाना, या पायलट के द्वारा पहाड़ियों में नियंत्रण न रख पाना, या लैंडिंग के वक्त स्पीड ज़्यादा रखना, या रनवे से फिसल जाना, या ईंधन खत्म हो जाना, या दिशा का सही पता न लग पाने से Plane crash हो जाते हैं। कभी-कभार मौसम गड़बड़ी के कारण भी Plane crash हो जाता है और डिज़ाइन में कुछ कमी या कुछ खामियां होने के वजह से भी Plane crash हो जाते हैं। हमेशा ही फ्लाइट के साथ हुई दुर्घटना का पता लगाने के लिए Black box का उपयोग किया जाता है। ये असल में हवाई जहाज की उड़ान के दौरान उड़ान की सारी गतिविधियों को रिकॉर्ड करता है। इसी वजह से इसे फ्लाइट डाटा रिकॉर्डर यानी कि एफ डी आर भी कहते हैं। सुरक्षित रखने के लिए इसे सबसे मजबूत धातु टाइटेनियम से बनाया जाता है। साथ ही भीतर की तरफ से इस तरह के सुरक्षित दीवारें बनी होती हैं कि कभी किसी दुर्घटना के होने पर भी Black box सेफ रहे और उससे समझा जा सके कि असल में हुआ क्या था। ये टाइटेनियम से बना होने और कई परतों में होने के कारण सेफ रहता है। अगर प्लेन में आग भी लग जाए तो भी इसके खत्म होने की आशंका लगभग नहीं के बराबर होती है, क्योंकि लगभग एक घंटे तक ये दस हजार डिग्री सेंटीग्रेड का तापमान सह पाता है। इसके बाद भी अगले दो घंटे तक ये बॉक्स लगभग दो सौ साठ डिग्री तापमान सह सकता है। इसकी एक खासियत ये भी है कि ये लगभग महीने भर तक बिना बिजली के काम करता है, यानी अगर दुर्घटनाग्रस्त जहाज को खोजने में वक्त लग जाए तो भी बॉक्स में डाटा सेव रहता है। अगर कभी दुर्घटना हो जाए तो Black box से लगातार एक तरह की आवाज़ निकलती रहती है जो खोजी दलों द्वारा दूर से ही पहचानी जा सकती है और इस तरह से दुर्घटना स्थल पर पहुंचा जा सकता है। यहाँ तक कि समुद्र में बीस हजार फीट तक नीचे गिरने के बाद भी इस बॉक्स से आवाज़ और तरंगें निकलती रहती है और ये लगातार तीस दिनों तक जारी रहती है। वैसे Black box ही नहीं बल्कि हवाई जहाज में एक और चीज डाटा निकालने में मदद करती है, वो है कॉकपिट वॉइस रिकॉर्डर यानी कि सी वी आर. ये असल में Black box का ही एक हिस्सा है। ये विमान में आखिरी दो घंटों की आवाजें रिकॉर्ड करता है। इसमें इंजन की आवाज, इमरजेंसी अलार्म की आवाज और कॉकपिट में हो रही आवाजें यानी पायलट और को पायलट के बीच की बातें रिकॉर्ड होती हैं। तो इसी प्रकार का video पाने के लिए आप हमारे चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल आइकन को क्लिक करके नोटिफिकेशन ऑन कर लें।